आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, समझेंगे सेल्स और परचेज का क्या मतलब होता है accounts के अंदर। मैं आपको एक बात बता देता हूँ, आप इसकी मीनिंग का आप इम्पोर्टेंस एक मेरे बात से लगाइए। मैं आपको एक बात बोलता हूँ, अगर आपको सेल्स और परचेज की मीनिंग नहीं पता है तो आप accounting हंड्रेड परसेंट गलत करेंगे और इस गलती का नाम होगा एरर ऑफ प्रिंसिपल। मतलब जब accounts के प्रिंसिपल की नॉलेज नहीं होगी तो वो एरर होगी, तो उसका नाम है error of principle. Hello student, कैसे हो आप सब। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे Sales and purchase के बारे में। दोस्तों एक चीज़ समझ लीजिए आप, accounting के अंदर कॉमर्स में accounts में हमारी सेल्स की और परचेज की एक स्पेशल मीनिंग होती है। इंग्लिश के साथ कंफ्यूज नहीं होना। इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ेंगे तो वहाँ सेल्स और परचेज का मतलब कुछ और होगा, और अगर कॉमर्स पढ़ेंगे, accounts पढ़ेंगे तो उसमें सेल्स और परचेज का मतलब अलग होगा। मैंने ये एक स्केच अपने एक दोस्त को बेच दिया तो ये सेल्स हो गया, बट accounts में ये सेल्स नहीं है। मैंने एक पेन ख़रीदा, एक पेन में से जब मैं पेन ले गया तो मेरे दोस्त कहने लगा भाई मुझे पेन दे दे, मैंने उसे बेच दिया तो बेच दिया, सेल्स हो गई, बट अकाउंट में ये सेल्स नहीं है। मैंने एक मेरा दोस्त दो पेन लेकर आया, मैंने उससे एक पेन खरीद लिया तो परचेज हो गया, बट अकाउंट में ये परचेज नहीं है। क्या मतलब है फिर? accounts में परचेज का मतलब दुकानदार, बिजनेसमैन, फर्म जो मटेरियल खरीदती है for the purpose of resale. मतलब एक दुकानदार अपनी दुकान के लिए जो मटेरियल, सामान, गुड्स खरीद के लाता है जिसे वो बेचेगा दुकान पर रख के, वो परचेज है, और जो दुकान पे माल बेच रहा है वह सेल्स है। अगर आपका बिजनेस है, मैंने आपको बताता हूँ, अगर आपका एक केमिस्ट शॉप है तो आप मेडिसिन खरीदते हैं, आप मेडिसिन खरीदते हैं किससे? सप्लायर से या फर्म से, कंपनी से मेडिसिन खरीदते हैं, तो ये परचेज कहलाएगा। क्या कहलाएगा ये? परचेजेस। फिर आप इसे कस्टमर को बेचते हैं तो ये क्या कहलाएगा? सेल्स कहलाएगा। आप कौन थे? आपकी एक शॉप थी, मेडिसिन आपने कंपनी से खरीदी तो वो परचेज है, और जब आप कस्टमर को बेच रहे हैं तो ये सेल है। अब एक चीज़ और समझिए, आपने आपका फर्नीचर जो आपकी दुकान में लगाया वो थोड़ा पुराना हो गया, आपने उसको बेच दिया, क्या आपके लिए गुड्स हैं? आपका मेडिकल स्टोर है, केमिस्ट शॉप है, तो आपके लिए दवाइयाँ हैं ना गुड्स, आपके लिए फर्नीचर गुड्स नहीं है। फर्नीचर गुड्स किसके लिए? कारपेंटर के लिए है ना। तो अगर आपका फर्नीचर की शॉप है तो फर्नीचर आपके लिए गुड्स होगा। फिर फर्नीचर खरीदना और बेचना आपके लिए परचेज सेल कहलाएगा। मगर अगर आपकी केमिस्ट शॉप है, आपका मेडिकल स्टोर है, तो आपके लिए दवाइयाँ जो हैं वो गुड्स है, तो दवाई खरीदना तो सेल्स परचेज है, दवाई बेचना सेल्स है, मगर फर्नीचर खरीदना वो सेल्स और परचेज नहीं कहलाएगा, वो कहलाएगा परचेज ऑफ असेट्स और सेल ऑफ असेट्स। आपके लिए ये एसेट है। आगे समझ, इसको एक दूसरे एग्जाम्पल समझते हैं। आप समझोगे कि मैं कोई नया वर्ड थोड़ा ही बता रहा हूँ आपको, ये तो आप समझ ही रहे हैं सेल्स परचेज का मतलब, मगर ये मतलब से भी आप कंफ्यूज हो जाएंगे और गलत आंसर निकल जाएगा आपका। ज़रा समझने की कोशिश करना।
मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूँ, gross profit GP equal to sales minus purchases minus direct expenses. Sales minus purchases minus direct expenses. अब ज़रा सुनो, आपने अपनी शॉप से एक साल में पाँच लाख रुपए की सेल करी है। परचेजेस, अगर आपको परचेज की मीनिंग नहीं पता है तो आपने क्या करा है, इसको गलत कर देंगे आप, ज़रा कैसे समझना। आपने तीन लाख रुपए की तो गुड्स परचेज की थी और मगर दो लाख रुपए का आपने प्लॉट परचेज़ किया था, प्लॉट परचेज़ किया था। आपने कहा है कि मैंने पाँच लाख रुपए की परचेजेस करी है, तो आप यहाँ पे पाँच लाख ही माइनस करेंगे और कुछ डायरेक्ट एक्सपेंसेस भी हैं जैसे वेजेस वगैरह हैं, फैक्ट्री एक्सपेंस वगैरह हैं, तो आपने गलत कर दिया नहीं कर दिया, तो आपका प्रॉफिट तो नेगेटिव चला गया। क्यों? क्योंकि प्लॉट आपके लिए क्या था, परचेजेज नहीं थी। परचेजेस का मतलब मैंने क्या बताया यहाँ पे, सिर्फ गुड्स परचेज करना, रॉ मटेरियल हो आपके लिए चाहे फिनिश गुड्स हो, बट गुड्स होनी चाहिए। आप एक मैन्युफैक्चरर हैं, आप एक पब्लिशर हैं, जैसे एग्जांपल के रूप में आप बुक्स बनाते हैं, तो बुक्स बनाने वाले के लिए क्या मटेरियल हो गया, पेपर ख़रीदना, इंक ख़रीदना, ये मटेरियल है, तो ये परचेजेस कहलाएगा। इसके अलावा वो मशीन ख़रीदता है तो वो परचेजेस नहीं कहलाएगा, वो असेट कहलाएगा। क्लियरली समझ आ गया आपको। परचेजेस मीन्स गुड्स परचेज करना जिसे हम सेल करेंगे, और सेल्स मीन्स गुड्स को सेल करना। ये है हमारी सेल्स और परचेज की मीनिंग। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया। एक वर्ड और समझ लेते हैं। एक होता है रिटर्न इनवर्ड, एक होता है रिटर्न आउटवर्ड। रिटर्न इनवर्ड का मतलब होता है सेल्स रिटर्न। आपने माल बेचा, गुड्स बेची और कस्टमर को माल पसंद नहीं आया तो वो रिटर्न वापस लेके आ गया, भैया आपका माल वापस ले लो, हमें पसंद नहीं आया, तो वो सेल्स रिटर्न है या रिटर्न इनवर्ड है। और रिटर्न आउटवर्ड मतलब आपने गुड्स खरीदी थी, वो गुड्स आपको पसंद नहीं है, आपने सप्लायर को या कंपनी को वापस कर दी है, तो वो सेल्स रिटर्न, परचेज रिटर्न कहलाएगा या रिटर्न आउटवर्ड। दोस्तों समझ आ गया, आपके मन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए सेल्स और परचेज को लेके। अच्छा एक चीज़ और समझ लें, मैं आपको एक बात और बता देता हूँ। अगर आपको सेल्स और परचेज की मीनिंग नहीं पता है तो आप accounting हंड्रेड परसेंट गलत करेंगे और accounting गलत होने से एरर पैदा होती हो जाएगी, और इस एरर को हम बोलेंगे एरर ऑफ प्रिंसिपल। मतलब मैंने अभी क्या बताया था, अगर आप बोलेंगे परचेज मीन्स ख़रीदना, तो आपने पेपर ख़रीदा तो भी परचेज में डाल दिया, सेल्स इंक खरीदी तो परचेज में डाल दिया, प्लॉट खरीदा तो परचेज में डाल दिया, मशीन खरीदी तो परचेज में डाल दिया, फर्नीचर खरीदा तो परचेज में डाल दिया। आपकी परचेज बहुत ज़्यादा हो गई है, फिर आपका प्रॉफिट गलत आएगा। क्यों? क्योंकि आपने एरर करी है। वो एरर का नाम क्या बताया मैंने, एरर ऑफ प्रिंसिपल, क्योंकि आपको accounting प्रिंसिपल की नॉलेज नहीं है, इसलिए आपने एरर पैदा कर दी। आगे समझ दोस्तों, तो याद रखो, अगर आपको सेल्स और परचेज की मीनिंग नहीं पता है तो accounting में एरर करेंगे आप, और इस एरर का नाम क्या होगा? एरर ऑफ प्रिंसिपल। ठीक है दोस्तों, समझ गए। इसलिए आपको accounting में परचेजेज और सेल्स की मीनिंग जाननी बहुत ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्दी मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ। Bye bye.